EXAM हंटर यूट्यूब चैनल के साथ साथ आपको EXAM हंटर का टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स, सारे नोटिफिकेशन, उसके साथ साथ मॉडल आंसर, क्विज वगैरह सारे इसी चैनल पर करवाया जाता है। तो इसको आप ज्वाइन कर लीजिए। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया रहता है, उस पर आप सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं या टेलीग्राम पर जाके आप सर्च कर कीजिए BPSC EXAM हंटर और उसको ज्वाइन कर लीजिए।
हाँ hello everyone, welcome to exam hunter. So दोस्तों, एक नए वीडियो के साथ जिसमें आपको बताएंगे ऑप्शनल के बारे में। आज हम लोग ऑप्शनल के बारे में चर्चा करना है, ठीक है। आपको पता होगा कि BPSC ने इस बार मौका दिया है कि अगर आप प्री के समय में, अगर आप प्री के समय में कुछ और ऑप्शनल अगर चूज किए हैं और अभी आपको कुछ और लेना है तो आपके पास ऑप्शन है, ठीक है। अब मेंस का जो फॉर्म आएगा, मेंस का जो फॉर्म आएगा उसमें ये मौका दिया जाएगा कि आप ऑप्शनल वहीं रखें या change कर लें, ठीक है। तब इस बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। आपको पता होगा कि कुछ ऑप्शनल सब्जेक्ट ऐसे हैं जो हाई स्कोरिंग है और कुछ हैं जो बिलो एवरेज है, मतलब नंबर उठता नहीं है। One of the example is P S I R, ठीक है ना। तो बहुत सारे ऐसे पी एस आई आर के बच्चे मुझे मिले हैं जो अपना ऑप्शनल change कर रहे हैं। तो सही है या गलत है उस पर चर्चा करेंगे। अगर वो सही है तो तब तो बहुत अच्छी बात है, अगर वो गलत है तो क्या करना चाहिए, अगर जो change कर रहे हैं तो उनको क्या करना चाहिए, इस सब पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है। तो पहला मुद्दा क्या है कि ऑप्शनल change हो रहा है कि नहीं। इस बार बहुत सारे का क्वेरी भी आया था कि ऑप्शनल change हो रहा है कि नहीं। तो BPSC के जो चेयरमैन हैं अतुल प्रसाद, उन्होंने बोला है कि ऑप्शनल change होगा, इस बार मौका दिया जाएगा। और आपको पता होगा कि जो आज तक पर उन्होंने इंटरव्यू दिया था उसमें भी ये बात को चर्चा उठाए थे और बोले थे और न्यूज़पेपर में भी आया था। तो ऑप्शनल change करने का मौका दिया जाएगा आपको। अब स-, अब सवाल उठता है कि कौन सा ले। अगर आप मन बना लियो कि ऑप्शनल change करना है तो वही ऑप्शनल लीजिए जिसमें थोड़ा बहुत आपका इंटरेस्ट है, ठीक है ना। स्कोर पर मत जाइए कि ये हाई स्कोरिंग है तो हम ले लेते हैं, हमको भी स्कोर आ जाएगा, वैसे पॉसिबल ही नहीं है। आ, अब अगर आप स्विच कर रहे हैं तो उसको चूज करें जो स्कोर तो होता ही है, उसमें उठेगा ही उठेगा, लेकिन साथ में आपको इंटरेस्ट भी लगे। क्योंकि अगर देखोगे तो 90 दिन से कम बच गया है और 90 दिन से कम में अगर आप कोई ऑप्शनल change कर सकते हो तो माइट भी एक डिजास्टर हो सकता है आपके लिए। हो सकता है कि वो कंप्लीट ना हो और change करने का वो डिसीजन बहुत ही गलत हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहला ध्यान रखना है कि हम जो change कर रहे हैं उसमें दो चीज़ ध्यान रखना है। पहला कि उसमें आपको इंटरेस्ट होना चाहिए, मतलब पढ़ के मज़ा आ रहा है, ठीक है। दूसरा कि वो स्कोरिंग होना चाहिए, ठीक है। अगर सपोज एग्जांपल ले लो, अगर पी एस आई आर है तो वो change करके आप फिर एल एस डब्ल्यू डाल लोगे तो फिर फ़ायदा क्या होगा। दोनों में तो जो मार्किंग है वो अच्छा नहीं होता है। पी एस आई आर से आप लॉ change लॉ डाल लोगे तो क्या फ़ायदा है, इसमें मार्किंग नहीं होता है। तो उसको थोड़ा देख लीजिएगा कि कैसे चूज करना है, क्या करना है, ठीक है।
अब क्या ऑप्शनल change करना सही रहेगा, तो ये आप पर डिपेंड करता है। अगर आपको लगता है कि हम कर लेंगे 90 डेज़ में, 90 डेज़ में अगर हम कर लेंगे तो सही रहेगा। अब सवाल ये उठता है दोस्तों कि हम 90 दिन में करें कैसे, less than 90 days, 90 days, नब्बे दिन से भी अब कम समय बच गया, इसमें करें कैसे हम, ठीक है। तो कुछ आपको क्या करना है कि आपको पता है कि ऑप्शनल इतना वास्ट होता है, खासकर ज्योग्राफी। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो जिनका पी एस I R था या किसी का हिस्ट्री था या किसी का सोशियोलॉजी था, वो जिस जिनको जिन्हें मैं जानता हूँ वो ऑप्ट किए हैं ज्योग्राफी के लिए। तो अब इस सब का सिलेबस जो है ना बहुत ही ह्यूज है, बहुत ही लंबा है, कम से कम ये चार से पाँच महीना लगेगा आपको इसको डेप्थ में अच्छे से समझने के लिए। तो इसमें अब करना क्या है, तो आपको कुछ नहीं करना है। जो भी अगर आप ऑप्शनल change कर रहे हैं तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाओ। जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाओ और उसमें टॉपिक्स को फिल्टर करो कि इस टॉपिक्स पर क्वेश्चन आता है, second topic, third topic and fourth topic, so on करके। अब फिर देखोगे आप कि अराउंड थर्टी टू फोर्टी टॉपिक्स होंगे जिस पर BPSC रिपीटेड क्वेश्चंस पूछती है। और BPSC में क्या होता है कि ऑप्शनल में हमें सिक्स क्वेश्चंस करने होते हैं, ठीक है, या छः क्वेश्चन का ए और बी पार्ट्स होता है, तो ओवरऑल देखा जाए तो छः ही क्वेश्चंस करने होते हैं, तो कोई बड़ी डील है नहीं। अगर आप तीस चालीस के आसपास मॉडल आंसर बढ़िया से तैयार करके चले जाओगे, प्रीवियस ईयर को अगर एनालाइज करके आप, तो आप अच्छे से क्या कर सकते हो, इसमें आप ऑप्शनल में कर सकते हो, बढ़िया नंबर ला सकते हो, ठीक है। जैसे सपोज करो आप, देखिए अब अगर सपोज कीजिए कि पी एस I R है, ठीक है, इसमें एवरेज मार्किंग क्या होता है 130 से लेके 140 के बीच में, नंबर नहीं देते हैं। ज्योग्राफी है या सोशियोलॉजी है या हिस्ट्री है, इस समय क्या होता है एवरेज मार्किंग 150 से 160 के बीच में, और अच्छा खा अच्छा खासा लिख दिए हो तो 160 से आपको 180 के बीच में भी नंबर आ सकता है। तो ये जो गैप है ना 20 और 30 नंबर का, ये बहुत ही ह्यूज गैप है और ये आपका मेरिट और आपके जो रैंकिंग रैंक है इसमें काफ़ी इफेक्ट कर, करेगा ये, ठीक है। तो change करने से क्या होगा कि change किए हो तो ये मत कोशिश करना आप कि हम पूरे सिलेबस को पढ़ पढ़ जाए, शुरू से लेके अंत तक सब चीज़ को कवर कर जाना है, क्योंकि आपको इसके अलावा जी एस वन और जी एस टू भी कवर करना है, ठीक है। तो आपको करना क्या होगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिए, टॉपिक को फिल्टर कीजिए और उसी टॉपिक को अच्छे से पढ़िए, क्योंकि छः क्वेश्चंस को डील करना है। छः क्वेश्चंस में से आप चार क्वेश्चंस को भी अच्छे से कर लोगे तो बचा दो क्वेश्चंस, दो क्वेश्चंस में तो थोड़ा बहुत तो जानते ही होगे, तो आप आराम से वन फिफ्टी प्लस नंबर ला दोगे ऑप्शनल में। खासकर अगर ज्योग्राफी वगैरह ये सब लेते हो तो 160 के आसपास भी आ जाएगा। और और अगर आपको लगता है कि आपका ऑप्शनल जो है उसमें नंबर अच्छा अच्छा हो रहा है, जैसे कुछ ऑप्शनल होते हैं जिसमें अच्छा नंबर नहीं आता, वो लोग चेंज कर रहे हैं, जैसे क्या है कि लॉ है, तो जो लॉ का ऑप्शनल है उसमें 120 से ऊपर जाता ही नहीं है किसी को, बहुत ही घटिया परफॉर्मेंस है। सेकेंड है PSIR, इसका भी बहुत घटिया परफॉर्मेंस है, ये लोग नंबर नहीं देते हैं। उसके बाद आ गया L S W, L S W को हालांकि अच्छे नंबर उठ रहे हैं, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो इसका भी उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है। तो अगर आप इस सब से चूज स्विच कर रहे हैं किसी और में, किसी और ऑप्शनल में, तो अच्छी बात है, ठीक है आ, अच्छी बात है, क्योंकि वहाँ पर थोड़ा सा मेहनत कर दोगे या यहाँ पर जितना मेहनत करोगे उतना ही इस दूसरे ऑप्शन में मेहनत कर दोगे तो इससे आप ज़्यादा नंबर ला, ले आ लोगे, ठीक है। लेकिन अगर कोई अच्छा सब्जेक्ट है, जैसे हिस्ट्री है या ज्योग्राफी है या सोशियोलॉजी है या टेक्निकल कोई सब्जेक्ट है, इस समय ऑलरेडी अच्छा नंबर उठता है, अब इसको स्विच कर रहे हो आप, तो इसका एक ही रीज़न होना चाहिए कि आपको इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है ना, इंटरेस्ट नहीं है। अगर इंटरेस्ट है तो मेरा सजेशन है कि स्विच करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये स्कोरिंग सब्जेक्ट भी है और पहले से आप कुछ पढ़े होगे तो इसमें एफर्ट आपको कम लगाना पड़ेगा, समझ गए। तो ओवरऑल कहने का मतलब यह है कि इस बार ऑप्शंस, ऑप्शनल को चेंज करने का BPSC ऑप्शंस देगा, और जो भी आपका डिसीजन हो बहुत ही सोच समझ के होना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा ना होना चाहिए कि नंबर पाने के चक्कर में आप मेरिट से बाहर हो गए। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नए इन्फॉर्मेशन के साथ। इस चैनल को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।